वेल्कम तो लॉजिक एंटेक्ट फॉर्थ लेक्च्चर ऑफ इस सेकंड यर कंप्यूटर साइंस आज का मारा क्वेस्टेन है जी वर्टीस डेटाबेस और फॉर्टेस इस अब्जेक्टिव्ट यह मारे पास्ट चैप्टर नूबर वन को क्वेस्टेन है सबसे पहले हमने डि और डेटा इना कंप्यूटर सम प्रोग्राम कंसल्ट वीट डेटाबेस टू आंसर दे क्यूरी यहां पे क्यूरी से मुराद यह है कि एक फाइल के अंदर आपके पास स्टूडेंट का डेटा पड़ा हुए और आप चाहते हैं कि किसी एक स्टूडेंट का रिकॉर्ड हमें पर किसी प्रोग्राम या कि सौफियर के तरू हम डेटा बेस को पास करेंगे और डेटा बेस के अंदर से इस रोल नंबर के इस जितना भी उस स्टूडेंट का डेटा होगा वह हम एकसेस कर लेंगे बिल्कुल ऐसे ही है कि अगर हमने जब रोल नंबर पास करना है और उस रोल नंबर के तरू डेटा बेस के अंदर से किसी एक स्टूडेंट का रिकॉर्ड हम सर्च करके ले आते हैं तो पहले हमारे पास वह सीरफ एक रोल नंबर था लेकल अब उस रोल नंबर के साथ हमें स्टूडेंट का नेम भी पता양 चाल गया है उसका ये भी पता चाल रिकॉर्ड जाल गया है। क्योंकि पें मारे पास टो डयोटा ट्रहें जो मिलेगा उसे हम कहेंगे कारिए हमारे पास एकुछ मिन इस इंफौरमेशन है। इस इन इंफौरमिशन गैप सास्थ तो मेक दिसिय 내wynge सो डेटाबेस इसकोलेक्शन ओफ रिलेटेड रिकॉर्ड डेटासेट्स एंद फील्ड सॉरी फाइल सॉफ्वेर यूज तो मैनिप्लेट डेटाबेस इसकॉल डेटाबेस मेनेजमेंट सिस्टम जी अभी हमने थुट गिर पहले बात की है कि हम डेटाबेस को क्यूरी स्पास क करते हुब और की बेस्वेमें जो डेटा मिल्कान उसे हम информ piece कहते हैं लेकिन वो जो कियूरी आंडाबेस के अप्लाइ करते हैं उनको अप्लाइ उप्लाइ करने के लिए हमें different सौफवेर्द की जुरूद पड़ती है वह वैले सॉफ्वेर्स जिनको nोब एकर information about their clients and their accounts किसी भी बैंक के अंदर जितने भी कस्टमर्स हैं जितने भी लोगों के बैंक अकाउंट्स बने हुएं उनकी information को और उन लोगों के अकाउंट्स को मैनेज करने के लिए हर परसन की एक अलग अलग फाइल बनाए जाती है इस information belongs to the father going like क्लाइंट्स की information हो सकती है उन फाइल्स के अंदरgesch apart kids ले उस परसने जिसका कांट है उसने अपने कांट्स क도 एक करेक्स की है कितने पैसे निकलवाएं कब निकलवाएं hani वह डीटियल हो और उसके साथ-साद हमारे पास एक और डेटेयल है Lone detail के एक बंदे ने बैंक के अंदर अकाउट कोला है और उसके पास 50,000 और उसने 10,000 बैंक से लोन ले लिया तो Osके लोन की detail भी उसकी एक File के अंदर maintain की auch होगी इस तरह की सारी फाइल होती है जो डाटा बेस के अंदर मैनेज की जाती है अभी हमने डाटा बेस के अब्जेक्टिव देखने जी डाटा बेस के जो अब्जेक्टिव हैं उनको तीन में पार्ट के अंदर डिवाइड किया गया है पहला हमारे पास डाटा इंटीग्रे बान-बाइब गेंगे तो सबसे पहले हम ने डिसकेश करना है वह अव है डाटा इन्टिगरेशन के मराद होता है कि पहता है कि छीज he Ст waterfall देना donut मैं से मराइनरे से में जाहिर है कि data integration मेंज मुख्तलिफ जगों पर जो डेटा पड़ा हुआ है उसको एक जगह पर सेंट्रलाइज कर देना एक जगह पर इकठा कर देना इस प्रोसेस ऑफ कंबाइण डेटा स्टोर्ड एडिफरेंट प्लेस अस्टोरिज दिवाइस एंद प्रवाइद यूनिफाइड व्यू ऑफ इस डेटा वूजर्स it increases the frequency as the volume and the need to share existing data explodes explores means बहुत शदीद किसम का शिदत के साथ means इस लाइन का मतलब ये है ये वाली जो लाइन है इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे हमें किसी एक जगह पर डेटा पड़ा हो और उसको एकसेस करने की ज़रूरत ज्यादा पड़े तो उसी तरह उसकी जो frequency है data को access करने की वो बढ़ती जा रही है मैं repeat कर रहा हूँ कि अगर किसी एक जगा पर data पढ़ा हुआ है और उसकी हमें बार बार जरूरत पढ़ रही है बार बार बड़ी जरूरी है हमारे लिए कि हम उस data को access करें तो इसलिए यहां पर वो यह लिख रहा है कि it increases the frequency कि data को access करने की frequency बढ़ जाती है जी नेक्स्ट मारे पास है data integrity इंशूर्स देटा इस होल और कम्प्लीट इंटेग्रिटी मीन इंटेग्रिटी कहते जी सालमियत को किसी चीज़ का मकमल होना तो data integrity means database के अंदर के database इस चीज़ को एंशूर करता है इस चीज़ को यकीनी बनाता है कि जितना भी data है उसे मकमल तोर पर एक जगह पर पड़ा होना चाहिए वो बिलकुल मकमल data होना चाहिए उसमें से कुछ भी missing नहीं होना चाहिए data is maintained as single copy to be more consistent it ensures that data can be accessed and altered by authorized persons data integrity ही इस चीज़ को शूर करती है कि जिस बन्रे को data को access करने की या update करने की इजादत है वो ही data तक पहुँच सकता है data integrity refers to the accuracy and consistency of the data data integrity मारे पास जो है उसी से related यह point है कि a good database will enforce data integrity whenever it is possible for example a user could accidentally try to enter a phone number into date field एक ऐसी जगह है जहाँ पर आपने date को एंटर करने है है date of birth को एंटर करने लेकिन गलती से आप वहाँ पे phone number enter करना start कर सकते कर देते हैं लेकिन database जो है वो इस चीज़ को enforce करती है if the system enforces data integrity it will prevent the user from making these mistakes next मारे पास जी data independence यह मारे पास तीसरा objective database का इसके हमने दो ही points डिसक्स करने हैं बड़ा short सा यह topic है database allows the organization to change the data without the need to develop a program again for example एक organization है या अधारा है उसने अपना data किसी file के अंदर या database के अंदर store किया हुए in future उस organization को यह जरूरत पड़ती है को अपने data को change करें तो क्या data को change करने के लिए उसे एक नए software की जरूरत पड़ेगी नहीं database इस चीज़ को यकीनी बनाती है कि हमारे पास जो software पहले से अल्रेडी यूज हो चुका है उसी software को use करते हुए हम data को again change कर सकें इसलिए उन्हें यहां पर दबारा लिख है database allows the organization to change the data without the need to develop program again last point जी इस यहां पर इत का मतलब है data independence data independence allows programs to be modified without reorganization of data data को भी दोबारा organize करने की जरूत नहीं पड़ दी सिरफ आपने अपना data change करना है और आपका जो data है database के अंदर automatically खुद बहुद organize हो जेगा जैसे हमने इसको पहले और गनाइस किया हुआ था यह जी मारा आज का lecture था अगर किसी को कोई problem आती है किसी point की समझ नहीं आती तो वह प्लीज कमेंट section में contact करें अपनी क्यूरीज वहाँ पर बताए मुझे मैं अपनी full question करूंगा कि मैं आप लोगों को satisfy कर सकूं thank you very much for watching stay connected for further lectures अपनी हमें आती है अपनी है था जाताव रखे जावर्षा था बद्रश्स